कर दिखिए यह है कि इसके कई पहलू सकते हैं कि मैं कई पहलू हमेसा इसलिए बोल देता हमेरी बात को हमेसा आप लोग उससे समझेगा लेके बात बोल देने का मतलब हो ता है ऐक यह आंसर कि उसको एक्स्प्लोर करने के लिए मैं कहता हूं और जैसा कि प्रैक्टिकल व्यू है पहले तो उसी से चलते हैं फिर दूसरे पहलू पर आते हैं हम लोग आपको अपने देखिए बच्पन को थोड़ा सा एक्स्प्लोर करना पड़ेगा धूनना पड़ेगा बच्पन में कोई घटना दुर घटना या कोई भै ऐसा पड़ा हुआ है क्या कभी-कभी वो हमारे अचेतन में ही इतना पड़ा हुआ हो सकता है कि हम उसकी मेमरी से छूटी नहीं पा रहे हैं और एकदम से हम सफोकेट फील करते हैं इस तरह की घटना हो सकती है यह इसका बिलकुल प्रैक्टिकल पहलू है और कभी-कभी लगता है कोई हाथ आया दम घोट दिया वाली जो चीज है कभी-कभी सचमुझ में कोई हाथ नहीं आता हमको लगता है और कभी-कभी हम सचमुझ अपने ही हाथों से अपना गला दबा सकते हैं ऐसी घटनाएं होत अपने अपने पर नहीं आता है बहुत दो थे दो ट्रक्नों पर पेडी जल्म हीना ये बच्चे बहुत होते हम पूने के लिगी तरसंद कर आगे थे उसके आख नीचे आये हैं अब हम घसे अपने पने पर पान नाग देगे थे पूरी आवूरा उपने आपने पान नाग तो सब चाल गया हैं से तो मेरी आप में एकतम बंद जाती है और उसके बाद में ये भू लगता है कि एक उनसे गाई आई है गाई आई है तो वह गाई ऐसे क्रॉज ही और मेरा ये कोही इस पर गाई पर लग गई लग गई तो मुझे लोगोंने उहां 18 लोग लड़के तो मुझे उनसे पिरिणा से लोग दिया जबस दां जबस से तो मैं वह भाई भी था उसे महीता तो उसमें क्या आयो बढ़ा देलिया बाद मुझे पकता दादा जब हुआ पर लोग केच्शा परीम हागे थे स्विद्धू मैं डराउख भाए भाई है अज आए क्यों के दायका तो कोई लग गई तब रही बात नहीं है कि अज्वने रही अदने कि मारा होगा तो आपर अर लोगे की तॉ आनि है के सकतर नॉर्माल है मैंने का हाद मारूल हुष तो मिज है द्रिताइने या आप लोगोने फी क अभताओं मुझे इना डी आ हिर्षे हां घृट मुझे द्रॉट मुझे कर्या किस्ते तब रहां से की यह कुछ तब लोगोने देखा इसदी वो देखते होंगे वो फील होती हो अब देखे यह पॉइंट क्लियर हो गया इसको देखे इसको थोड़ा सैकेलोजिकल सेनेरियों में हमको देखना पड़ेगा और इसको अगर मिस्टिकल बनाएंगे तो कई लोग आत्मा और यह सब पजेशन सब वो कहके आपको बताएंगे लेकिन यहाँ पर क्या है कि कर भी आप रहे हैं और देख भी आप रहे हैं इतनी बात तैह है कि आप को पीछे जाकर कुछ ढूड़ना पड़ेगा आपकी मेमरी में कोई भै ऐसा पड़ा हुआ है जो आपको असरक्षित बना रहा है तो उसमें कोई खास किस्म के कहानी भी उभर आती है और कोई भी चीज जिससे आप अपने उपर ही उस चीज को कर लेते हैं अब इसमें तो आपने सारी कहानी देख लिए कि गाये आई और उसको कोहनी लगी और लोगों ने पीटा यहने की पूरी स्टोरी ही चली आ रही है इसमें कोई नहीं जानता है कि अगर एक्स्प्लोर किया जाए तो कहीं ऐसी ही किसी घटना का कोई इंप्रेशन पड़ा हो सकता है कि वो भैय आपके अंदर ऐसा पड़ा हुआ हो जिसमें आप अंजाने में अपने को नुक्सान पहुँचा लेते हैं इसको अगर आप थोड़ा ध्यान में सांती से बने रहेंगी ये पहले तो यकिन मानना बंद कर देंगे कोई बाहर से कोई स्पिरिट वगरा से हो रहा ऐसा खुश नहीं तो वो धीरे-दीरे खतम होगा तमाम ऐसे केसेज होते हैं जिसके जहां पर कई महिलाओं को ऐसा लगता है महिलाओं में ज़्यादा होता रहा है आपके केस में देखें बिंगे मेल भी आपको ऐसा हो रहा है ऐसे cases महिलाओं में ज़्यादा होते हैं तो कहीं उनको खरोची आ जाएंगे उनको लगे किसी ने आके उनको खरोच दिया पकड़ लिया और कहीं कपड़े फार दिये उन्होंने तो ज़्यादा तर ऐसे उनके अंदर कोई phobia कोई psychological suppression ऐसा बन जाता है और एक अलग state of mind में वो खुदी सब कुछ कर लेती है और उनको लगता है कि किसी ने किया उनको लगता है दो case होते हैं एक case होता है जिसमें उनको पता भी होता है कि मैंने किया वो थोड़ा drama होता है लेकिन slight drama और slight reality इसके लिए खास terminology उसको बोलते है malingering जिसमें पता भी है और वेक्ति करता भी है उस चीज को और एक बार उसका नियंतरन चला जाता है थुदा ज़्यादा कर बैठता है लेकिन एक condition में उसके mind के टुकड़ को पता ही नहीं होता लेकिन वो करता है महिलाओं में ऐसे cases बहुत देखे गए है अब मालीजे घर में बहुत दबाओ की परस्तियां है घर वाले निकलने नहीं दे रहे हैं बात नहीं करने दे रहे हैं और उसको लगता है कि मुझे लोगों से मिलना चाहिए लोगों को मेरे उपर ध्यान देना चाहिए लोग मुझे देखें यंग एज में इसलिए वो 20 से 30 साल या 15 से 30 साल के बीच में ऐसे cases बहुत होते रहें तो वो महिलाएं कपड़े फाड लेंगी या कोई सरीर में काट लेंगी अब उस कंडिसन में सब उनको देखेंगे अविशली लोग उनको देख रहें तो ये किस्म का जो लोगों को दिखाने की उनके अंदर दबी होई भावनाती वो पूरी हो जाती है वायूरिजम से लेके और तमाम ऐसे वायूरिजम दिखाने जो प्रवत्ती होती है वो होती है तो वो भी घटनाएं ऐसी हो जाती है तो वहाँ पर क्या है कि दोट किस्म के केसे होते ही या तो अज्ञाने में आनी कि उनका अवचेतन इतना डीब जाके अब चीज को कर रहा है कि वो खुद भी नहीं समझ रही है और एक है मैलेंगरिंग वाला जिसमें उनको थोड़ा-थोड़ा तो पता है कि मैं कर रही हूँ लेकिन कब जादा कर बैठ हैंगा ये उनको नहीं पता है तो उस कंडिशन में उनको लेगा इतना कैसे कर लेगा अव्यक्ति लेकिन करने वाला वही है क्योंकि परिशानी उसके माइंड में है उसके अंदर वो चीज है तो इस चीज को study हमको करना पड़ेगा explore करना पड़ेगा अगर वो दिखिए आपकी तरफ से चीज ना आती लोगों ने ना देखा होता है कि चादर आपी कस रहे थे फिर भी सब घटना वैसी हो गई होती तो उसको अलग लाइट में भी देखना पड़ता आपके केस में इस चीज को देखना पड़ेगा अब इस समय तो इसकी हम डिटेल में बात अभी नहीं करेंगे लेकिन आप अपनी बज़पन की पारिवारिक प्रिष्टभूमी आप अपनी अप्रिंगिंग और वहां के जो स्ट्रगल आसपास की जो चीजे थी उनको एक बार अच्छे से समझेए आपस में डिसकस करेंगे फिर कभी हम लोग मिलेंगे तो उस पर डिटेल में आपको बात करेंगे तो यह चीजे हमेशा के लिए ठीक होंगी जैसे वहां के गंटा तो फूना की तो उस से हो जो लेकिन जब मैं बिस्तर पर होता हूँ वो नहीं है वो चीज़ा लगे नहीं बिस्तर पर आप गला नहीं दबाते होंगे लेकिन वो गला दबने की फीलिंग आ सकती है गला नहीं आप हां से दबाएंगे लेकिन वो लगेगा लेकिन वो लगेगा लेकिन वो लेकिन नहीं किसी सुप्रस्टीशन की बात नहीं उठाओंगा हनवान चालीशा भी आपको उतना ही काम करेगा जितना कोई समझदारी की बात की सजेशन आपने लिया कि कोई बात नहीं हनवान चालीशा जैसे चीज़ें ऐसा ही काम करती है क्योंकि आपका मनोबल बढ़ा देती है उस समय गला दिखिए दबना जो है वो दम घुटने की फिलिंग है वो दम घुटने की फिलिंग में लगे गला आपका घुट रहा है तो एक तो आप देखिए अपने सोने की परिस्तितियां वगयरा थोड़ी बदल दीजिए थोड़ा कमरे को एरी बनाईए इस तरह की चीज़ें थोड़ा करी अगर है तो बहुत अच्छा है नहीं तो थोड़ा कभी बेट का डिरेक्शन वगयरा बदल के देखिए आप सब कर चुके होंगे कहेंगे आपके मन में है ना तो इसलिए परिस्तिती से फरक नहीं पड़ रहा है तो अभी को बस केवल आपके मन को एक सजेशन देने के लिए कुछ बदल रहा है आपका मन ले और दम गुटना जो है ना इसको मैं जो समझता हूं जिन्दगी में थोड़ा प्रेम की कमी जैसे ध्यान न दिये जाने की उपेक्षित हो जाने की जो भावदसा है उससे इसके लिंक जुड़े हुए पड़े हो सकते हैं तो ऐसा तो नहीं है कि आपका कोई टाइम फ्रेम ऐसा रहा हो जब आपको बड़ा उपेक्षित जीवन जीना पड़ा हो आपकी मेमरी में है कहीँ? नहीं बचपन से इसर दिम्द आप 10-12 साल करें उसके पहले पता करीए फिलाल मेरा सग्रें यह है कि नहीं रहा होगा तो अपने जिंदगी में थोड़ा और प्यार बढ़ाए थोड़ा और ज्यादा लविंग होईे और कुछ का और प्यार वाले करिए जिंदगी में कुछ चीजें करिए और आपस में तो प्यार बढ़ाई यह बढ़ाई फिर धीरे दीरे कि जब आप आस्वस्त होंगे यानि कि आप अपने अंदर सेटल होंगे आपको कुछ ऐसी अनावस्चक परिशानी नहीं नजर आएगी और आपको जीने की दम घुटने की बेचेनी कहा है जीने की जद्धो जहद है जीने की मैं मरना नहीं चाहता और कुछ है मुझे जो मेरा दम घुटे दे रहा है और मैं अगर इसे स्टेट में आ जाओं कि मैं परवाई नहीं करता अब तो इतनी खुसी है कि अभी भी मर जाओं तो हमने जित्ती बताई समझाई वह सिंपल सी उनको है आप पहाड़ों में हैं तो नेचर आपके लिए है विलेबल थोड़ा नेचर से रिलेट करिए और अगली बार मिलेंगे तब तक चीज़े से टड़ हो चुकी होगे अगली बार मिलेंगे तब बात करेगा इसको भूल जाएए ट्राइ भी मत करिएगा उसके बारे में सोचीयगा है खेचरी मुद्रा भी दमघुटने जैसे ही फीलिंग होती है ज्यादा आप खेचरी मुद्रा बनाएंगे तो और कहीं न कहीं से वो सब चीजे आपके अचेतन में उसको और उभार देंगी उस चीज को तो रिलैक्स होईए मुद्राओं को मत करिए रिलैक्स होईए और मुद्राओं को करना है तो हाथों की मुद्राओं का उपयोग कर लेजे वो ज्यादा बेहतर हैं हाथों में तमाम मुद्राओं हैं आप सर्च कर लीजिये, जो भी चीजे हैं, आप प्राण मुद्रा में बैठिये, या जो ध्यान की मुद्रा है, ग्यान की मुद्रा है, इसमें बैठिये, या आप इस मुद्रा में, इस वाली फिंगर के साथ ऐसे बैठिये ध्यान में, आकास मुद्रा में, तो वो एक्सपें यह आपको थोड़ा फैलाव देगा लेकिन इंटर्नल कोई मुद्रा बंद यह ट्राई मत करें क्योंकि आपकी प्रॉब्लम है सफोकेशन की और आप जितनी भी चीजें यह अभी जैसे खेचरी मुद्रा तो उससे रिलेटेड ही है अपनी जीप को पीछे आप पलट के आप सटाने की कोशिस करते हैं खेचरी मुद्रा में तो उसमें तो वो चीज सामिल ही है उसो कुछ दिन अवाइट करिए और सांती से इंज्वाई करिए द्यान को फिर देखे क्या होता है काम वो वाले करेंगे जैसे परिसान नहीं हो खेचरी मुद्रा वाला मत करिए उसमें कामें जैसे उसमेन से इंज्फिस. झाल झाल